हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल cricketexpert में। दोस्तों, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच पाँच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज 14 अप्रैल से शुरू हो रही है और इस सीरीज के शुरुआती तीन मुकाबले लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में खेले जाएंगे, जबकि अंतिम दो मुकाबले रावलपिंडी के पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेले जाने हैं। आज के इस वीडियो में हम लाहौर के गद्दाफी क्रिकेट स्टेडियम के पिच के बारे में प्रीव्यू करेंगे, आपको बताएंगे कि दोनों देशों के बीच होने वाले इस सीरीज के शुरुआती तीन मुकाबलों में इस पिच का क्या रोल रहने वाला है, कैसा खेल हमको देखने को मिलेगा, बाउंड्री साइज कैसे है, स्टैट्स क्या कहते हैं, सारा कुछ जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखिएगा, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर आल वाला बटन ऑन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए। दोस्तों, बात करें लाहौर के गद्दाफी क्रिकेट स्टेडियम पिच के बारे में तो यहाँ पर बैलेंस क्रिकेट हमको देखने को मिलती है। एक ऐसी पिच है जहाँ पर चाहे तेज गेंदबाजी हो या फिर स्पिन गेंदबाजी या फिर बल्लेबाजी, सबके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है, अच्छी सपोर्टिव कंडीशन रहती है। खासकर तेज गेंदबाजी शुरू में यहाँ पर मदद मिल लेती है, जबकि बैटिंग यहाँ पर अच्छी खासी स्ट्रेंथ के साथ खेलती है। एक बार सेट होने के बाद अच्छे स्कोर बनते हैं तो खेल के अंत में सेकेंड इनिंग में स्पिनर भी गेम में बने रहते हैं। कुल मिला के हमें अच्छी कॉम्पिटिटिव क्रिकेट यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर कुल मिला के 24 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले हो चुके हैं, जिनमें से 18 मुकाबले मेंस क्रिकेट के तो बाकी के 6 मुकाबले वोमेन क्रिकेट द्वारा खेले गए हैं। इन 24 मुकाबलों में पहले इनिंग में बैटिंग करते हुए 13 मुकाबले तो चेज करते हुए 11 मुकाबले जीते गए हैं। इस दौरान पहले इनिंग का एवरेज स्कोर 160 जबकि दूसरे इनिंग का एवरेज स्कोर 145 का देखने को मिला है। हाईएस्ट टोटल इंग्लैंड के नाम देखने को मिला है, जो पाकिस्तान के अगेंस्ट 20 ओवरों में 3 विकेट पर 209 रन बनाई थी। लोएस्ट टोटल में पाकिस्तानी टीम श्रीलंका के सामने इस वेन्यू पर मात्र 101 रन बना के ऑल आउट हुई है। वहीं हाईएस्ट स्कोर चेज में पाकिस्तानी की टीम जिम्बाब्वे के अगेंस्ट चेज करते हुए 176 रन बना के मुकाबला जीत लिया था। लोएस्ट स्कोर डिफेंड की अगर हम बात करें तो पाकिस्तानी महिला टीम ने अपने 126 रन के साधारण से योग को बांग्लादेशी वोमेन टीम के सामने सक्सेसफुली डिफेंड करके मुकाबला जीत लिया था। दोस्तों, बात करें यहाँ की बाउंड्री साइज की तो सर्कुलर बाउंड्री यहाँ पर देखने को मिलती है, जो कि पिच के सेंटर से लगभग 70 से 75 मीटर के रेंज में हमें देखने को मिलती है। वैसे दोस्तों, अगर हम बात करें न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच टी ट्वेंटी में हेड टू हेड स्टैट्स की तो दोनों देशों के बीच कुल मिला के 28 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले खेले गए हैं और इसमें पाकिस्तानी टीम का पलड़ा भारी है।
इन 28 मुकाबलों में न्यूजीलैंड की टीम को मात्र 11 मुकाबलों में जीत हाथ लगी है, जबकि पाकिस्तानी टीम ने 17 बार मुकाबले जीते हैं। तो अगर हम इस वेन्यू पर परफॉर्मेंस की बात करें तो कीवी टीम यहां पर अब तक कोई भी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबला नहीं खेली है। तो वहीं पर पाकिस्तानी टीम ने 18 मुकाबलों में पार्टिसिपेट किया है जो मेंस cricket में हुए हैं, और इन 18 मुकाबलों में पाकिस्तानी टीम का परफॉर्मेंस मिला-जुला देखने को मिला है। इस दौरान पाकिस्तानी टीम को 10 मुकाबलों में जीत हाथ लगी है, तो वहीं पर साथ में 8 मुकाबलों में हार का सामना भी करना पड़ा है। दोस्तों, आपको क्या लगता है इस सीरीज का क्या रिजल्ट निकलेगा? कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।